नमश्कार स्वागते आपका इबनाइन न्यूज में और मैं हूँ आपके साथ गरीमा मकरानी आईए देखते हैं खबरे विस्तार से सत्वा सानशेत्र में आने वाले ग्राम चतरपुरा में महिला को जहरीला परदाद खिलाने का मामला सामने आया है महिला को सुबह करीब 11 बजे जहरीला परदाद खिलाया गया था जिसे उपचार के लिए पहले सत्वा सरकारी अस्पताल में बढ़ती करवाया गया इस्तती खराब होते देख देवा जिलास्पताल रेफर किया गया डॉक्टर अरून मालवी ने बताया कि महिला के हालत गंबीर होने पर प्रात्मिक उप्चार करिंदोर एमवाईस रेफर कर दिया गया मामले में सत्वास पुलिस ने जाज शुरू कर दी है बरोचा के नायत रसलदार सुबाश गुमार ने गंबीर हालत में रुकसार पती तालिम खा निवासी चतरपुरा के बयान लिए बयान देते समय रुकसार उल्टिया कर रही थी बयान लेकर नायत रसलदार रवाना हो गय जोरान रुकसार के परिवार का यूवक मोबाइल से वीडियो बना रहा था जिसे नायत रसलदार के कहने पर पुलीस ने हिराफत में दे लिया नायत रसलदार के कहना है कि ये गोपनी बयान है जिसे अन्यवेक से रिकार्ड नहीं कर सकता महिला की शादी 2018 में हुई थी उसके एक बैटी भी है नाम है और अभी आप किसको लेकर आएं जिला अस्पताल में आज क्या होगा था हुआ थे वार अठीन शुष्ड़ान होने के बाद कर दो फिर के सिसरा अज क्या होगा थे जबतार रहत खर रहते हैं अधिन आप भात्या रहत बच्ची रहत तो दो एक दवा किला दी तो में कि वेटा सहीं बता है पुलिस के क्यों इनको भर्ते करा प्राइब तो उन्होंने नरके मारे फिर वहां से सब देवाद रेफर कर दिया रेफर कर दिया रेफर करने जैसे कोई बात तो क्या कुछ क्या विवाद का करण था क्यों हुआ है वह चाहता है कि मतलब दाइस प्रताइबना का मामला है ठीक आपका नाम आधा और कहां से आया था एक मरीज को सत्वास पी एच्छी से लाया गया है इसकरा मुक्सार है प्रती तालीब उम्र पत्चिस वर्च यह महीं सत्वास दरपुरा के निवासी है और इनको कुछ यहर वेर खाने की विवाद के बाद आया था तो अभी सत्वास ने किया है और मारीज की हालत अभी स्तिरवनी हुई है लेकर आम उसे आगे रिपर कर दें आपका नाम आधा अभी के लिए इतना ही लगातार ख़बरों के लिए बने रही आइब नाइन न्यूस के साथ नमस्कार झाल